शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर Hello Haldwani. Hello Haldwani जो कि एक सामुदायिक रेडियो है, इस रेडियो को उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय संचालित करता है। और इस रेडियो पर हम समाज से जुड़े हुए, समुदाय से जुड़े हुए मुद्दे अलग अलग कार्यक्रमों के माध्यम से आपके सामने लेकर आते रहते हैं। और साथ ही उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों से जुड़ी हुई जानकारियाँ भी हम इस रेडियो पर कई कार्यक्रमों के माध्यम से आपके सामने लेकर आते रहते हैं। विश्वविद्यालय के भौतिक विज्ञान विभाग से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए ऐसी ही एक जानकारी के साथ आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मीनाक्षी राणा, जो कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के भौतिक विज्ञान विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। और इनकी आज की जानकारी का विषय है इन सिलिको विधि। इन सिलिको विधि क्या है, इसके महत्व, कार्यप्रणाली और डॉक्टर मीनाक्षी राणा और इनके रिसर्च ग्रुप द्वारा किए गए शोध को विस्तार से सुनते हैं डॉक्टर मीनाक्षी राणा से ही। तो डॉक्टर मीनाक्षी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Hello Haldwani के स्टूडियो में।
Hello Haldwani के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। आज मैं आपको इन सिलिको मेथड की वर्किंग और उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में बताने जा रही हूँ। इन सिलिको मॉडलिंग एक प्रकार की कंप्यूटर बेस्ड टेक्निक है जिसका यूज़ फार्मास्यूटिकल फ़ील्ड में बहुत ही लार्ज एक्सटेंट में हो रहा है। जिस टाइम सारा देश कोरोना की चपेट में था, हम घरों में कैद थे, रिसर्चर्स लेबोरेटरी को एक्सेस नहीं कर पा रहे थे, उस टाइम हज़ारों रिसर्चर्स ने घर बैठे कोरोना जैसी बीमारी से लड़ने के लिए भी इन सिलिको टेक्निक का यूज़ किया और ऐसे कई सप्लीमेंट्स निकाले जो कि घर बैठे लोगों को इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार साबित हुए। मेडिसिनल प्लांट्स का प्रयोग काफ़ी एंशियंट टाइम से ही किया जा रहा है, लेकिन प्लांट्स का डायरेक्ट यूज़ बिना किसी कंप्यूटेशनल टेक्निक के करना हानिकारक भी हो सकता है। इसलिए in silico investigation biology and other medical sciences में काफ़ी पॉपुलर हो रहा है। इस टेक्निक का बेसिक काम्स मॉलिक्यूल्स की ड्रग लाइक प्रॉपर्टीज़, उनकी स्टेबिलिटी, केमिकल रिएक्टिविटी और फार्मास्यूटिकल यूज़ का इन्वेस्टिगेशन करना होता है। इन सिलिको मेथड एक computer aided drug designing technique है जो फोर पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। फ़र्स्ट पार्ट में हम मॉलिक्यूल्स की रिएक्टिविटी चेक करते हैं, सेकंड में हम उनकी एडमिट प्रॉपर्टीज़ को चेक करते हैं, थर्ड में डॉकिंग एंड फोर्थ में मॉलिक्यूलर डायनेमिक सिमुलेशन होता है। सिमिलर टाइप की ही रिसर्च वर्क हमने एक अपने रिसर्च आर्टिकल में किया है, जिसका टाइटल है a comprehensive exploration of pharmacological properties, bioactivities and inhibitory potentiality of luteolin from Tridax procumbens as anti cancer drug by in silico approach. इस पेपर में हमने ट्राइडेक्स प्रोक्यूम्बेंस के एक्टिव फाइटोकेमिकल्स जैसे ल्यूटोलिन, एपिजेनिन, कैम्फोरिल आदि के स्क्रीनिंग करके ये इन्वेस्टिगेट किया है कि इनमें से कौन सा फाइटोकेमिकल सबसे ज़्यादा कैंसर इनहिबिशन कर सकता है। इस स्टडी में हमने ल्यूटोलिन की कैंसर एक्टिविटी देखने को मिली और इस पेपर के रिजल्ट स्ट्रक्चरल केमिस्ट्री नाम के जर्नल में पब्लिश किए गए हैं, जो कि स्प्रिंजर का एक जाना माना जर्नल है। ट्राइडेक्स प्रोक्यूम्बेंस एक इंडियन ओरिजिन का प्लांट है और संस्कृत में इसको जयंती वेदा कहते हैं। हिमालयन रीजन में इस प्लांट को घमरा के नाम से भी जाना जाता है। ये हिमालयन रीजन में 2400 मीटर की हाइट में पाया जाता है। ये बेसिकली एक गार्डन वीड है जो 60 सेंटीमीटर तक लंबा होता है और छोटे येलो कलर के फ्लावर्स देता है। इंडियन आयुर्वेदा में इसको बॉडी को डिटॉक्स करने में, इम्यूनिटी बढ़ाने में, स्वेलिंग कम करने में, जॉइंट्स के पेन को कम करने में, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ जैसी प्रॉब्लम्स को डील करने में मददगार माना गया है। इस स्टडी में हमने M C M seven protein structure लिया। M C M cancer cell को रेप्लिकेट करने के काम आता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की रिपोर्ट के according MCM complex receptor world का fifth major death causing cancer cell है। सारे फाइटोकेमिकल्स के स्ट्रक्चर पबकेम डाटाबेस से हमने डाउनलोड किए। जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि हमारी स्टडी फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हमने सेलेक्टेड फाइटोकेमिकल्स की रिएक्टिविटी टेस्ट करती है। रिएक्टिविटी चेक करने के लिए हमने अलग अलग पैरामीटर्स एनालाइज किए, जैसे कि हमने चार्ज ट्रांसफ़र, ग्लोबल रिएक्टिविटी आदि पैरामीटर्स चेक किए और यह भी देखा कि फाइटोकेमिकल्स का डाइपोल मोमेंट क्या आया, क्योंकि जिस भी फाइटोकेमिकल्स का डाइपोल मोमेंट ज़्यादा आता है उसकी पोलराइजेबिलिटी भी ज़्यादा आती है और वह मॉलिक्यूल उतना ही रिएक्टिव होता है। डीएफटी मॉडलिंग से हमने ये पाया कि ल्यूटोलिन एक हाईली रिएक्टिव मॉलिक्यूल है और वो ड्रग लाइक मॉलिक्यूल की टारगेट के साथ रिएक्ट भी कर सकता है। सेकेंड स्टेप में हमने फाइटोकेमिकल्स की एडमिट प्रॉपर्टी मॉनिटर की और उनसे ये पाया कि जितने भी हमने फाइटोकेमिकल्स सेलेक्ट किए थे वो सारे ही फाइटोकेमिकल्स एडमिट प्रॉपर्टीज़ को फॉलो करते हैं। मीन्स कि उन सारे मॉलिक्यूल्स का ह्यूमन बॉडी के साथ इंटरेक्शन और रिएक्शन हमने चेक किया और ये पाया कि ल्यूटोलिन ह्यूमन बॉडी के लिए कार्डियोटॉक्सिक नहीं है, यानी कि उसकी कार्डियोटॉक्सिसिटी का इफ़ेक्ट भी हमारी बॉडी में ज़ीरो है। इसके बाद हमने मॉलिक्यूलर डॉकिंग का स्टेप किया और हमने यह पाया कि जो हमारा स्ट्रक्चर है ल्यूटोलिन, वो एक आइडियल इनहिबिटर बन सकता है M C M seven protein के लिए। इन सिलिको स्टडी के बाद हमने सबसे लास्ट और कंक्लूडिंग स्टेप किया, वह था molecular dynamic simulation. Basically molecular dynamic simulation एक मॉलिक्यूलर मॉडलिंग कंप्यूटेशनल टेक्निक है जो ये बताता है कि जो कॉम्प्लेक्स हमको प्रोटीन और लिगांड जो कि हमने एम सी एम सेवन और ल्यूटोलिन के साथ बनाया था, वह स्टेबल है या नहीं है। इस मेथड में जो कॉम्प्लेक्स हमको मिला, हमने उसकी suitable thermodynamic ensemble condition provide की और यह जाना कि वह टाइम के साथ किस तरह का बदलाव करता है। अगर ये कॉम्प्लेक्स पूरा टाइम ट्रेजेक्टरी के दौरान स्टेबल रहता है तो हम यह कंक्लूड कर सकते हैं कि यह हमारा ड्रग की तरह यूज़ कर सकता है। हमने देखा कि जो ल्यूटोलिन और हमारा जो प्रोटीन है, जो एमसीएम कैंसर प्रोटीन है, वह टाइम के साथ चेंज नहीं हुआ और भी उसकी जो थर्मोडायनेमिकल प्रॉपर्टीज़ थी वो हमारी स्टेबल रही। तो हमने यह माना कि हम ल्यूटोलिन को M C M seven protein के साथ इनहिबिट कर सकते हैं और हमने यह देखा कि ल्यूटोलिन काफ़ी अच्छी तरीके से M C M seven cancer protein को इनहिबिट कर रहा था और कैंसर के रेप्लिकेशन को रोक सकता है। तो आगे हम इन वीवो और इन विट्रो स्टडी के लिए भी एक फेवरेबल और फ्रूटफुल सिलेक्शन हो सकता है। साथ ही ल्यूटोलिन को एक्सपेरिमेंटल वैलिडेशन के बाद क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए भी ये यूज़ किया जा सकता है। सिमिलरली हम ऐसे स्टडीज़ और अदर प्लांट्स और उनके फाइटो कंपाउंड्स के साथ भी कर सकते हैं। उत्तराखंड एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर वेजिटेशन और फ्लोरा की अनकाउंटेबल वैरायटीज़ मिली है। जैसे कि हमने देखा कि उत्तराखंड के हिमालयन रीजन में पाए जाने वाला एक छोटा सा वीड में कैंसर से लड़ने की इतनी तीव्र शक्ति है। हालाँकि आज भी ऐसे हज़ारों प्लांट्स और हर्बल हैं, अननोन हैं, जिनके बारे में सही मायने में स्टडी की जाए तो शायद हमको एलोपैथिक ट्रीटमेंट की ज़रूरत भी ना पड़े। ऐसे प्लांट्स और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की खोज करना ज़रूरी है जिनसे हम कैंसर जैसी बड़ी बीमारियों से लड़ सकें और वो भी बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। मैं आशा करती हूँ कि भविष्य में कैंसर ही नहीं और भी कई बीमारियाँ जैसे एड्स, अल्जाइमर, जॉइंटिस, कंजक्टिवाइटिस जैसी डिजीज़ का ट्रीटमेंट मेडिसिनल प्लांट से बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के हो सकेगा। धन्यवाद।